असलाम लेकुम आज हम बना रहे हैं असलाम लेकुम आज हम बना रहे हैं आलू विज चिकन ठीक है हमने चिकन का कोड़मा बनाना है और जो हमने थोड़े से इसमें प्टैटो एड़ करने हैं तो सबसे पहले मैंने ओयल गरम होने प्रिए रख दिया है इसमें अब मैं अनियन किके अट मैटो और जो है लेसन अद्रक वो फार्प यह वा डाल दूगी इसमें जैस लेसन है अद्रक हमने पूटी यहां वो हम डालेगे रगते तो हमारा अनियंट प्राइब हो चुका है अब मैंने इपेस्ट बना है इसमें खुश्ट धनिया है है हडी मिच है खीक है और साथ में अधरक है हमारा यह एड़ कर देंगे और इसको चीज़ा से फ्राइ कर लेंगे तो जहां भी यह फ्राइ हो चुका है अब मैं इसने एड़ देंगी फल्दी का पाउडर इसके बाद लाल मिक्स का पाउडर और हस्वे जाइखा लमा एड़ कर दें और इसको चीज़ा से फ्राइ कर लेना है और मैं डाचीनी एड़ कर देंगी इसमे और फोड़ी सी खाली मिक्स और लॉंग इड़ी एड़ कर देंगे और इसको थोड़ा सा पानी डालके हम फ्राइ करते जाएंगे तो इसको फ्राइ कर लेंगे तो यह मारा जो है मसाला यह फ्राइ हो चुका है अब हमने इसमें जो है चिकन को मैंने वाश कर लिया है ठीक है तो इसके ज़ला से हमने फ्राइ कर लेना है मैं इसमें यॉगर्ट में एड़ करूँगी तो हमारे चिकन का जो कलर है अल्मोस्ट वो चेंश हो चुका है अब हमने क्या करना है हमने इसमें एड़ कर देना है यॉगर्ट यॉगर्ट को जब भी आपने एड़ करना है आपने इसकी तरह से इसको बीट कर लेना है ताके योगर्ट की जो खुटकियां बनी हुई होती हैं वो सोब्दे में जब आपनाएंगे तो गोस्ट में भी खतम नहीं होगी वो नजर आती रहेंगी ठीक है अब में मारे लाइट गई हुई थी अब लाइट आ गई है तो तो यहां पे मैं इसमें पानी भी आड़ कर दूँगी थोड़ा सा और इसको हम फाइट मेंट के लिए ठत देंगे ताके यह अच्छी से इसकी लेवी भी रैडी हो जाए और चिकन भी हमारा अच्छी से गल जाए तो यहां पे जो हमारा है वो चिकन भी हो चुका है ठीक है और घल भी चुका है अब हमने इसमें एड़ कर देनी है आलू और ब्रीन चिलीज ठीक है ब्रीन चिलीज एड़ करेंगे मैं आश्में और इसको अच्छी तरह से आपने मिक्स कर देना है ठीक है और इसको आपने कुफ करना है रोड़ी दे ताकि आलू चुहें उसमें भी अमसाला जो है वो अच्छी तरह से रस बस जाए ठीक है तो इसको बंद करते हैं वाज़ के लिए तो यहां पर हमारा चिकन और आलू जो है वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं हमने इनको भूल दिया है लोगर डाल के ठीक है तो यह फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इसमें कोर्मा बनाने के लिए इसमें हम पानी आइड कर देंगे आप गरम पानी भी आड कर सकते ह ताके जो है वो पानी जो है जड़ी बॉल हो जाए और ठक जाए ठीक है मैंने नीम गरम सा कर लिया है बॉयल है था तो मैंने इसको थोड़ा सा गरम और कर दिए तो हम अब आड करते हैं पानी तो यहां पर जो है पानी एड करना है इसमें ठीक है आप अतना एड कर फिर्षानद भै워서 को प्रॉश्त है और मैं यहां बेशो कोरम बनाने के लिये एसमें में आपπαनी डाल दिया अब हमनी इसको 10 मिनक्त के लिए धाम के रख देंगे ताकि हमारा कोरमा रेडी होजाए बह आलुची के रेड़ी हो चुकी है तो मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें मिलते एक नहीं वीडियो साथ लापीज